वलसाड में डॉक्टर हाउस अस्पताल पर गंबीर आरो मरीज की कोरोना के इलाज के दोरान अस्पताल में मोथ होने पर परिवार के सदस्यों ने शोक व्यक्त किया अस्पताल प्रणाली पर गंबीर आरोप लगाये गए कि रोगी को परियाप्त उपचार नहीं मिला और उसे समय पर इंजेक्शन भी नहीं मिला मरतक के परिवार के अनुसार अस्पताल ने मरीज के लिए 8000 रुपे के 6 इंजेक्शन का आदेश दिया था लेकिन मरीज को केवल 3 इंजेक्शन दिये गए थे और बाकी इंजेक्शन अस्पताल वालों ने क्या किया उन्हें नहीं पता इसके अलावा मरतक के परिवार वालों ने गंबिर आरोप लगाया कि इंजेक्शन भी नहीं दिये आरोप है कि अस्पताल द्वारा 1000 रुपे के इंजेक्शन लाने के बाद भी मरीज की मोत हो गई अस्पताल के सामने म्रतक के परिवार जनों ने प्रदशन किया मामला को गर्मात्ता हुआ देख पुलिस बंदोबसने प्रदशन कारियों को वहां से हटाई अधिन्जेक्शन खाई गिया एलोको ने मारा हस्बन ने राटन डोड वागे मनें एंके छे टमें एंके इंजेक्शन आपी निग्या इंजेक्शन अमें सड़ा आँट वागे नापी गईला दक्तर यहां कभूल केरूने आँट हजार थी पचास हजार होदी ना इंजेक्शन मोकाईला एलोको यह एलोको यह किदे लूके अमारा थी बहुत मोटी भूल थाईली छे अमें मा भी मांगे बड़्डु मारी पासे रेकोर्डिंग छे में अमनी पासे बड़्डु आजे किदेलू छे ने बड़्डु मारी पासे रेकोर्डिंग छे आठ हजार थी लेएने पचास हजार ना ने भी जाएवा ही याँ मेडिकल माती तो केटला केटला रोजे रोजना इंजेक्शन भी लिदेला छे डोल लाख रुपियना इंजेक्शन तो ते आई पा 100 Md ना ने 400 Mb ना एवा मारी लखवा बहला अज भगवन भरोस अमें छोडी ने जाई याँ अंदर तनी जवादे ने लोको नी जारे बूल थाई ने तमाने पीपी केट पेरी ने अंदर लेगिया याँ परम दिवासे के इंजेक्शन नी आई पूटा हमारी बूल थाई जे एम करीने मैं के नुमारा हस्बन सा अठे मारी केटला साड़ा ग्यर वाद चालती होती ने पछी तमें दोड़ वागे फोन करें के आई शूठी यू मैं के इंजेक्शन आपी केटला ना थी तमें दोड़ पर ना थी इंजेक्शन माईडा सिस्टर नुमारी पासे बड़्डू छे और रेकॉर्ड याँ एकटस तरीके होस्पिदल मा और्चिड होस्पिदल मा लेने गियो पेलला त्या हमने कीटू के सिटी स्किन ना रिपो दॉप के शोर्ण ना थी तो आमें डॉक्तर हाउस मां में अड्मिट के रा मरा थी जाने ने पच्छी एक डियोस बे दियोस त्या पटके अपड़े पासे इंजेक्शन भागागा के इंजेक्शन लख्शन लखे है पाके तमारा इंजेक्शन लावा ना थी त या तेवी आच इंजेक्षिन तो लगेला तेमा एंजेक्षिन तौन मने माईड़ा ते आठा रजय दूकते नहीं के नहीं के लुदू नाज एलोको ने भी ओन पाने पड़िया आपकाना छे जी जा अंग्जेक्षिन अंग्या अपना से जिजा हत्त अ ने फ्रत आप ता एमने बध्ध सब्सक्राइब चाहिवे Moderio अपी दे जो ने के विटन आप पनुछे एपान कि डॉक्तर है ने पची रात्रे दोड वाग्या अमरे फोन आवे चे के तम्हें इंग्जेक्शन आपी नथी गिया जू तम्हेर पेशन सीरिस थे गिया अबर एंग्जेक्शन को आचे ने कौने आप एलूने एव बदी अव इंग्रिक्शन आपता नथी नंदर एलूको छोल चूपी राखी देशे ने पेशन ने आपता न थी एलूको इंग्रिक्शन मारों जीजानु आज ओसान थे गिए ने टे पॉनट मारी पासे काले चे ने ते एलूक मिने प्लाज्मा अप्ड़े प्लाज्मा थारेपी गेर गुरुपी आज़िया अगेर दादरा नगर हवेली के सुरंगी गाउं में एक नई कम्पनी का निर्मान कारिद चल रहा है जहां सुरक्षा दिवार के बाजु में मजदुर जोपडी बांद रहे थे बारी बारिश के कारण अचानक दिवार धराशा ही हो गई वहां जोपडी बांद रहे मजदुरों में से पांच लोगों की मोके पर ही मोत हो गई और दो अन्य गंबीर रुप से घायल हो गई उन्हें विनोबा भावे सिविल अस्पताल में भरती कराया गया है राप्त जानकारी के अनुसार सुरंगी गाउं में नव निर्मित महैश्वरी पॉली में कमपनी की सुरक्षा दिवार के रात के समय पानी के बहाव में अचानक व्रद्धी के कारण दिवार धह गई और सीधे बगल की जोपड़ी पर गिर गई गटना की सूचना खानवेल पुलिस को दी गई और पुलिस और दमकल विभाग की एक टीम ने मोके पर पहुँच कर मलबे को हटाया जिसमें पांच लोगों की मोके पर ही मोत हो गई और दो अन्य लोग गंबी रूप से घायल हो गया जिने इलाज के लिए विनुभा भाव सिविल अस्पताल ले जाया गया म्रतक की पाचान राजू बापु जादव उम्र 35 वर्ष अश्विन जैरा उम्र 19 वर्ष बालू ककड उम्र 40 वर्ष जहिर सोमा उम्र 46 वर्ष ये सभी एक ही परिवार के हैं और अनिल जो गुजरात का मूल निवासी है इस घट्टा में दो जैश देवजी जिने इलाज के लिए विनुभा भावे सिविल अस्पताल में भरती कराया गया है। सिंदोनी गाउं के एक ही परिवार के चारो सदस्य की गाउं में मृत्ति हो गई। गाउं में शोक का महल था। सरपंच विपुल मोन सारा ने कहा कि चारो पीड़ित हमार जाड़े खानवेल आर डीसी राजीव रंजन ममलतदार पहची ने घटना का निरक्षन किया और कंपनी के खिलाफ लापरवाही का मामला दर्ज करने का प्रस्ताव लिया गया। सुरंगी रायपाड़ा में भारी बारिस होने के वज़े से दिवाल पांच चार पांजलों मर गया। वहां के अधर उदर क्यों दिवाल के पास मेटा था। दिवाल के सा उदर उनका जोपड़ा था। उसके वज़े से वो निकल ने पाया। यह ऐसे हैं कि यह कल निकले हुए थे और ऐसे के बारिस नहीं हो रही ऐसे करके काम के लिए निकल गए यह। कल के कल ही निकल गए थे और फिर बारिस बहुत तेज हो गए। बारिस बहुत तेज के कारण वो घर आने पाये। और वहाँ पे एक दिवाल थी, दिवाल के पिछे में एक चोटा सा जोपड़ा बना के वहाँ पे उनलोक ने उनका गुजारा कर लिया। और जब बारिस बहुत ज़्यादा तेज हुई तो उनको पता नहीं चला, जब बेठे थे सारे लोग उसमें और सारे चारों के चार एकी घर के थे, उसका बाप था, उनका बेटा था और उनके ही रिलेशन में एकी घर में रेने वाले उस सारे थे, और ये बहुत ही बड़ी दूप की खबर हैं हमारे लिए, मेरे पंचाज से है, सिंदोनी तोरनी ची मान से है, वो चारों के चारों, जो भी उसमें धेख हुए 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 वापी में भी राम मंदिर की आदार शिला रखने के अवसर पर खटा के छोड़े गए और मिठाईयां बाटे गए यह दिन आयोद्या में श्री राम मंदिर के शिलानाय समारों के मद्दे नजर वापी में भी मनाया गया वापी नगरपालिका प्रमुक वी आई सेकेटरी की उपस्तिती में नगरपालिका के नगर सेवकों ने पटाकों का वित्रंट किया और सुलपात छेत्र में मिठाई वित्रित की अध्यक्षवर VIA सचीव ने वापी के कारे परिचारकों की सरहना करते हुए कहा कि यह दिन इतिहास में सुनरे अक्षरों में लिखा जाएगा पांच अगस्त को पूरे देश में सूनिस में चिन्नित किया जाएगा इस दिन अयोध्या में श्री राम के भव्य मंदिर का शीला नयास समारो प्रदान मंत्री नरेंद्र मोदी जी और साधू संतों के हातों से पूरा हुआ इस दिन के महत्व को ध्यान में रखते हुए देश के साथ वापी के भक्तों ने भी पटाके और मिठाईया बाटी वर जय श्री राम के जाप के साथ मनाया वापी नगर पालिका अध्याक्ष विठल पटेल और वापी इंडस्ट्री एसोसियेशन के सचीव सतीश पटेल की उपस्तिदी में सलपड छेतर के नगर सेवक संजय पटेल द्वारा एक अनुठा उत्सव कारिक्रम का आयोजन किया गया जिसमें सुलपात छेतर के पहले गणमाने लोगों ने श्री राम की प्रतिमा पर पुष्प अर्पित किये दीब जलाए और पटाके पोड़े और सभी उपस्तित लोगों को मिठाई खिलाई इस अवसर पर वापी नगर निगम के अध्यक्ष विठल पटेल ने कहा कि देश में 500 वर्षों से जिस राम मंदिर को लेकर विवाद चल रहा है वह प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी जी के नेत्रत्व में एक सुखद अंत बन गया है पांच अगत्स को अयोध्या में एक भव्य राम मंदिर के निर्माण के लिए जमिन पूजन का समहरो आयूजित किया गया है एस अवसर पर प्रमुकों ने वापी के जीवित अम्रतक कारे सेवकों को भी शर्दान जली दी तो वापी इंडस्ट्रिस एसोशेशन के सचीव सतिश पटेल ने कहा कि पांच अगस इतिहास में सुनरे अक्षरों में लिखा जाएगा आज भव्य राम मंदिर की आधार शिला रखी गई है यह हिंदू समाज के लिए गर्व का दिन है जिसे आने वाली पीड़ी भी द्र पांसो वरस्ती ते राम मंदिर माटे भारत देश संगस करी रह होतो पन आपड़ा यशश्वी वड़ा ब्रदान नरंजर माई मोदेनी नेतागिरी मा आजे एनो निन्ना आवोन बदास समुदाए इस विकार्यों सर्वमां ते शिक्वार्वां मावयों अना आजे यह भव पोन अक्षरे लखाए वो कारी आ देश मां भाही रहुचा का विश्व मां राम बदास समुदाए इंडोनेशिया होई स्रीलंका होई विजा बदास देश मां राम नी पुझा खाए जे भववान के भारत तार दी बड़ा आका विश्वला बदावान चे अन एमनु आ वापी मां थी आपड़ा जवार भाई शंकर भाई किकुबाई नतियत क्यारे हयात जे आतक्यारे हयात चे हमने पड़न मंदन करी अने हमने वो प्रणाम करूछू अन आवी सारी कामगीरी मांटे हमने बिर्दाव होई आवनारा दिवस्वा आप एड़ी याद राक्षे का राम भग्वान नो संकल भशू हो तो अने नरेंदरभाई मोधी के राम राज्या स्थाफवा जई रहा चागा विश्वने प्रेड़ना आपी रहा चे चारे आपड़ा मांटा गवरों नो दिवस्वा चे आत्यासिक दिवस्वा चे जे इंदू संस्कृती मांटे और भार अने आपने एक सामाजीक और संस्कृती गृते आपने पांसो वरस ना इत्यास मां जे आपनो दिवस्वा चे जे आतुरता ती राह जोई रहा था अरुद्या मां जे भविया मंदीर बने येनो आजे एक पुठाथ मुरा नो शिलान्यास मानमी ये आपना असस्वी तो मुठी द्वारा थाई रहे हो चे अने आजे एक घर्वो बावत अने जे वापिवासियों येना माते आजे जे ये एक अमारा पर्पुरेटर संजय भाई आने सुनपड एरिया ना बदा मीतों साथ एक सुवर न दिवस तरीके आजे राम बगवान नो जे आजे एक मुसाम मोटू भवियम मंदिर बनी रहे हो चे एना माटे बद्दाने खास करेंगे जे बद्दा हिया अमारा पर्पस थे खास अभिनान आपू छे आउड आम मंदिर बवयम मंदिर जे आपने आजे आजनी पेडी जे वरसो थी कार सिवाकों पूल जे लोपए येमारा शंपूर न बनीदाना आपनीचे, अमने भी मुँ आ तबक के एक सद्धान्विय तरी के अमने रिल्मूचुु। बने आवता फेडी माटे जे एका मंदिर बनी रहो छे, अमने जे बवी इत्यास आजे धी रहो छे, इना माटे वापी वाशी हो, बने बन्दा मारा मीत्रों ने सुप्राम नापु छे। NDRF की टीम ने वलसार जिले के उमरगाम तालुका में संजान बंदर गहा पर भारी बारिश में फसे 136 ग्रामिनों को बचाया और उन्हें सुरक्षित स्थानों पर स्थांतरित कर दिया इस इलाके में 24 गंटे में 14.52 इंच बारिश हुई जिसके कारण वेरोली नदी में बार का पानी गाउं में लोट आया है NDRF की एक टीम ने पे 45 बच्चों और एक गर्भवती महिला को बचाया जिसे आगे के इलाज के लिए अस्पताल भेजा गया है वलसार जी ले के संजान गाउं के पास संजान बंदरगाह पर भारी बारिश में 136 ग्रामिन फसे थे रात में मुस्लाधर बारिश में फसे ग्रामिनों को बचाने के लिए NDRF की एक टीम देजी गई बुदाराम देवासी के नितत्व में इंडियाईरेफ की एक टीम संजान बंदरगा पहुँची और ततकाल बचा अभियान चलाया बचाऊ अभियान को संजान बंदरगा पर चलाया गया और 136 लोगों को इंडियारेफ की टीम ने बचाया एक 32 वर्षिय गर्ववेती महिला को बचाया गया और उपचार के लिए अस्पताल में स्थानतरित कर दिया गया कुल 35 पुर्षों, 65 महिलाओं और 45 बच्चों को बचाया गया और एक इस थुरक्षित स्थान को स्थानतरित कर दिया गया संजोली बंदरगाहा के पास भारी बारिश के कारण वरोली नदी में बाड़ आई और जैसे ही बाड़ का पानी आसपास के ग्रामिन छेत्रों में भरने लगा और ग्रामिन तीन बजे तक कमर्थ से गहरे पानी में फस गए NDRF की टीम ने सुबह 6 बजे तक उन्हें एक सुरक्षित स्थान पर स्थानतरित कर दिया था और उसके बाद कुछ लोग बिलाड के पास धोड़ी पाड़ा गाउं में भी फस गए थे NDRF की टीम ने ममलतदार के साथ यहां से भी लोगों को सुरक्षित स्थान पर स्थानतरित कर दिया NDRF की टीम ने वलसाड जीले के धोड़ी पाड़ा गाउं में भारी बारिश में फसे परिवारों को नाओं से बचाया और उन्हें सुरक्षित स्थान पर स्थानतरित कर दिया राष्ट्री आपदा प्रतिक्रिया बल ने दो नाओं में एक ही गाउं के 82 लोगों को निकाला और उन्हें बोजन के पेकेट सोपे NDRF टीम ने बताया मंगलवार को वलसाड जिले में भारी बारिश के कारण उमर गाम तालुका और दोड़ी पड़ा गाउं में संजान के पास बनत पाड़ा छेतर में बारिश का पानी भर गया था गोड़ी पड़ा गाउं में लोग कमर से उपर तक के पानी में फस गए थे NDRF की टीम दो नाओ के माद्यम से गाउं में पहुँची और गाउं के बुज़र्ग लोगों के साथ साथ महिलाओं, पूर्शों और बच्चों को बहा सुरफशित इस्तान पर पहुँचाया कुल 22 लोगों को निकाला गया और NDRF की टीम दोरा उन्हें खाने के पेकेट बाटे गया बल्सार जीले के उमरगाम तालुका के दहरी गाम के भंडार वद के निवासिदायाराम बंडारी का घर मंगलवार की आधी रात भारी बारिश के बिज़री की चपेट में आ गया, रितिक बंडारी नामा के क्यूवक की मोद से परिवार दुखी था गटना के बारे में प्राप्त वीवरन के अनुसार मंगलवार रात उमरगाम तालुका में भारी बारिश के साथ बिजली गिरी थी एक तरफ रोशनी चली गई और देहरी गाउं में भंडारवात के में एक घर में बिजली गिर गई घर पर जमीन पर पड़े 20 वर्शे रितिक दयराम भंडारी की मोके पर ही मोत हो गई बिजली के उपकरनों सहित घर के अन्य सामानों को बिजली की व्यापक शती हुई मरतक के परिवार जनों ने कहा कि बारिश के मोसम के बीच गरज और बिजली की आवाद सुनी गई इस बिजली घर और उसके पास के घर के पास एक पेड से टकरा गई वर्तमान में बिजली गिरने से होनहार युवक की मोत पर परिवार में शोक की लहर है करें वर्तमाद से लिजली में भी गई मंगलवार रात वापी में जोरदार बारिश हुई फिर ऐसे बरसात के माहुल में मंगलवार रात वापी जोरदार बारिश हो रही थी दूसरी तरफ आग लगने का कारण नहीं पता था आग लगने के बाद वापी नगर निगम और अगनी शमन विभाग को सुचित किया गया अगनी शमको ने तुरंट आग बुझाई बरसात के मोसन में भी आग के विक्राल रूप को देखते हुए साथ से अधिक फायर टेंडर बुलाए गये और आग पर पानी और फोम चला कर काफी प्रयास के बाद आग पर काबू पाया गया हाला कि आग लगने का कारण अभी तक स्पष्ट नहीं हो पाया और कोई जानमाल की नुकसान नहीं हुए लेकिन कमपनी में मशिनरी सही तैयार उपाद में आग लग गई इस साल वलसार जीले में मानसुन कमजोर हुआ है मोसम विभाग के पुर्वानुमान के अनुसार मंगलवार को फिर भारी बारिश हुई जीले के उमर गाम और वापी तालुका में भारी बारिश ने लोगों के जीवन को प्रभावित किया मदुबन डेम में पानी की आवक बढ़ने से दो गेट दो मीटर तक खुल गए और 16,083 क्योसिक पानी दमन गंगा नदी में छोड़ा गया मौसम विबाग ने अगले चार दिनों तक दक्षिन गुजरात सहीद पूरे गुजरात में भारी बारिश का अनुमान लगाया है पूर्वा अनुमान वल्सार जीले के लिए था और सूखा ग्रस्त जीले में वरुन ने उनके आशिरवात की वर्षा की थी वल्सार जीले में पिछले 24 गंटों में भारी हवाओं के साथ भारी बारिश हुई एक और उमरगाम में 24 गंटों में 14.52 इंच बारिश हुई 115 mm बारिश के साथ वापी में बर्शा हुई जीले में मेग माहेर के साथ किसानों में खुशी की लहर छा गई और नागरिक पानी भरने से परेशानी में आ गए जीले के तालुका के अनुसार उमरगं तालुका में 24 गंटे में सबसे अधिक 363 mm बारिश दर्च की गई में 8 mm बारिश हुई उपर वास में भारी बारिश के कारण मदुबन डेम में 16,417 क्योसिक पानी आया है बर्तमान में मदुबन डेम की सतह 33.30 मीटर तक पहुँच गई है जब बांध के दो गेटो पर 2 मीटर 16,83 क्योसिक तक खोला गया तो दमन गंगा नदी में पानी छोड़ा गया अगर हम जीले की कुल मोसमी वर्षा की बात करें तो उमरगाम तालुका में 1034 मीलिमीटर की कुल मोसमी वर्षा दर्च की गई है इसी तरह वलसार तालुका में 809 mm, पाडी तालुका में सबसे कम 490 mm, वापी में 708 mm, कपर राडा में 700 सित्यासी mm, और धरमपुर तालुका में 545 mm बारी बारिश के चलते जीले में एंडी आरेफ की एक टीम तेनात की गई संजान और गोड़ी पाड़ा के ग्रामिनों को बचा लिया गया है और उन्हें सुरक्षित इस्थान पस्थान तरित कर दिया गया है बारिश। कर दो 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 कर झाल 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 झाल